गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। तो मार्केट के अंदर हमें थोड़ा बहुत गैप डाउन नजर आ रहा है, ऐसे में अपना यहाँ पे बाय करने का प्लान है, लेकिन प्राइस थोड़ा सा हमें नीचे मिल जाए तो हमारे लिए अच्छा काम हो सकता है, क्योंकि अगर मार्केट कंटिन्यू क्लोजिंग प्राइस के ऊपर निकल जाएगा तो उसके बाद दूसरे लोग भी बाय करने के लिए मार्केट के अंदर आ सकते हैं। तो ऐसे में काफ़ी बार हमें टारगेट अचीव करने का मौका नहीं मिलता। और अगर तेज़ी से सेलिंग आ रहा है तो वहाँ पे तो हमें बाइंग को थोड़ा सा अवॉइड करना पड़ेगा, क्योंकि मार्केट काफ़ी दिनों से कंटिन्यू सेलिंग में चल रहा है और दोबारा से सेलिंग में जाना कोई बड़ी बात नहीं होगी। लेकिन यहाँ पे अभी हम अजम्पशन लगा रहे हैं कि कोई बाय का ट्रेड मिलेगा एक अच्छे प्राइस के ऊपर तो हमें एक अच्छा बेनिफिट मार्केट में मिल सकता है। ऐसा ही अपना nifty के अंदर प्लान है। तो मार्केट का ओपन होने का वेट करेंगे, उसके बाद हम ट्रेड करेंगे। तो यहाँ पे मार्केट ओपन हो चुका है, हमें मार्केट के अंदर सेलिंग नज़र आ रहा है और nifty के अंदर काफ़ी तेज़ी से सेलिंग नज़र आ रहा है। तो थोड़ा सा यहाँ पे वेट कर लेते हैं हम, ठीक है, उसके बाद हम ट्रेड करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम पोजीशन बनाने वाले हैं। ये nifty वाला सपोर्ट हमारे काम आ भी सकता है और ये काम बिगाड़ भी सकता है, तो दोनों ही बातें हैं। ये नीचे निकलेगा तो हम मार्केट के अंदर सेलिंग में काम करेंगे, अगर ऊपर निकलेगा तो मे बी हमें एक बाइंग का बहुत अच्छा ट्रेड यहाँ से मिल सकता है। थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा, देखिए प्राइस बहुत अच्छा मिलेगा यहाँ से, लेकिन रिस्क इतना है कि आप पूछो मत। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक पोजीशन बनाएंगे। देखिए एक पोजीशन तो बनाना पड़ेगा, और अगर वो सही जगह पे बन गया तब तो बात बन जाएगी। अगर ये ब्रेकडाउन मार्केट ने किया nifty वाला तो फिर bank nifty भी अपने आप को होल्ड नहीं कर पाएगा और लगता है कि हो ही जाएगा इस बार तो ब्रेकडाउन होगा। थोड़ा सा गलत पोजीशन बन गया। देखिए रिस्क लेने के बाद पीछे हटने से कुछ नहीं होगा, अब तो जो होगा वो देखा जाएगा। सिक्स हंड्रेड क्वान्टिटी यहाँ पे हम बाय कर लेते हैं, उसके बाद अपना nifty का पोजीशन बनाएंगे। प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा है, देखिए मार्केट के अंदर सेलिंग तेज़ी से आ रहा है तो हमारे बचने के चांसेस काफ़ी कम है। थोड़ा nifty का वेट करते हैं, देखते हैं ये अगर ब्रेकडाउन वगैरह कर देता है तो फिर तो ये पोजीशन गलत होने वाला है, बेवजह यहाँ पे हम ट्रैप होने वाले हैं, तो उसमें हमें कोई बेनिफिट मिलेगा नहीं। अभी तो मार्केट के अंदर कंटिन्यू सेलिंग चल रहा है। चलो अब nifty से कुछ होने वाला है भी नहीं। वैसे हमारा जो काम रहता है bank nifty में ज़्यादा रहता है, तो अपना nifty का भी पोजीशन बन जाना चाहिए। तो अभी मार्केट में अपना पंद्रह ग्यारह बारह हज़ार के राउंड लॉस नज़र आ रहा है। तो बात कर लेते हैं कि मार्केट के अंदर हमने पोजीशन क्यों बनाए। थोड़ा देखिए ये जो जोन है काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल है बाइंग करने के लिए। ये जोन कहीं ना कहीं सेलिंग के लिए मार्केट के अंदर ठीक बना हुआ है और चार्ट भी कहीं ना कहीं अच्छी रिजेक्शन के साथ सेलिंग में जा रहा है। लेकिन मेरे अंदर थोड़ा सा लालच है कि मैं यहाँ पे बाइंग साइड का ट्रेड बनाऊँ। क्यों बनाऊँ मैं आपको बताता हूँ। थोड़ा सा मुझे ये लग रहा था कि nifty सपोर्ट वगैरह ले रहा है, क्योंकि देखिए ऐसा नहीं होता कि मार्केट यहाँ से सपोर्ट लेगा और ऐसे कंटिन्यू भाग जाए। मार्केट थोड़ा बहुत तंग करने के लिए नीचे आ जाता है। लेकिन यहाँ से जैसे सपोर्ट ले रहा था मुझे लगा कि nifty थोड़ा बहुत अपने आप को होल्ड कर सकता है और bank nifty का अगर होल्ड करता तो यहाँ तक तो साफ था कि अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो यहाँ से जा सकता है। अब ये जोन में थोड़ा सा नीचे आ गया है और ऐसे जोन में देखिए प्रोबेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा कम कर देता है। यहाँ से चलता तो चांस थे कि हम बहुत अच्छा पैसा बनाते। अब यहाँ से चलेगा तो एक रिट्रेसमेंट या आप कह लीजिए छोटा मोटा रिवर्सल आ सकता है, लेकिन बड़ा टारगेट अचीव करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। एक एक कैंडल से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है मार्केट कहाँ से ट्रेड करके ऊपर जाने की कोशिश करे। तो यहाँ पे सेलिंग साइड में ज़्यादा हो गया, लेकिन हमारा ट्रेड बन चुका था, तब तक हमें रिस्क लेना ही पड़ता है, फिर उसके बाद तो जो होगा वो देखा जाता है। तो मार्केट में ओवरऑल देखिए स्ट्रक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। अगर हम बाय के बारे में सोचें, एक ही पॉइंट हमारे लिए बाइंग में ठीक है यहाँ पे कि मार्केट के अंदर शुरुआत से हमें गैप डाउन देखने को मिला। गैप डाउन के बाद अगर मार्केट कंटिन्यू सेलिंग में जाएगा तो यहाँ पे सेलर आने वाले हैं। हो सकता है यहाँ पे थोड़े बहुत हमें ट्रैपिंग में डालकर बायर को परेशान करे, लेकिन अगर जैसे ही मार्केट ज़्यादा गिरेगा तो मार्केट में वहाँ पे बायर मुझे लगता है ज़्यादा काम नहीं करेंगे, सैलरी वहाँ पे आने वाले हैं। लेकिन एक प्रॉब्लम यहाँ पे इससे भी बड़ी हो जाती है, क्योंकि ट्रेंड काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव है और हम ट्रेंड के अपोजिट ट्रेड करें तो वहाँ पे क्या होता है, सेलर बार बार आते हैं, मार्केट को बार बार नीचे लेकर जाते हैं, तो वहाँ पे सेलर ही ट्रैप होते हैं और सेलर का ही पैसा जाता है और सेलर का ही पैसा बनता है। सेलर का पैसा इसलिए बनता है, जैसे ही मार्केट नीचे निकलता है सेलर को लालच आता है कि चलो मैं यहाँ पे सेलिंग कर लेता हूँ, और मार्केट वहीं से रिवर्सल करके उनका एसएल खा के निकल जाता है। फिर से नीचे जाता है, फिर से सेलर को लालच आता है, फिर से ऊपर निकल जाता है। तो उनको ही मार्केट तंग करता करता धीरे धीरे ट्रेड करता ऊपर नीचे करता उनको तंग करता वो चलता रहता है। तो अगर ऐसा करना चाहता है मार्केट तब तो देखिए नीचे जा सकता है, अदरवाइज मार्केट अगर कंटिन्यू सेलिंग में जाएगा तो मुझे लगता है ज़्यादातर यहाँ पे सेलर आने वाले हैं, बायर यहाँ पे ट्रैप नहीं होने वाले। तो ऐसे केस में हम बच भी सकते हैं, लेकिन थोड़े से चांसेस यहाँ पे कम हो गए, लेकिन अब थोड़ा सा रिट्रेसमेंट आ रहा है तो अच्छा लग रहा है। तो अभी मार्केट में अपना थोड़ा बहुत प्रॉफिट भी चलना शुरू हो चुका है। मुझे तो लग भी नहीं रहा था कि प्रॉफिट नजर आएगा, लेकिन आ चुका है। ठीक है, nifty भी अपना सपोर्ट वगैरह थोड़ा होल्ड करने की कोशिश करे। तो ये देखिए इतना तो बनता है मार्केट के अंदर, जैसे ही रिजेक्शन आया ऐसे तो नहीं कि ऐसे ऊपर जाएगा, थोड़ा बहुत तंग करके थोड़ा बहुत ऐसे लिया मार्केट ने ब्रेकडाउन वगैरह किया, उसके बाद में भी एक अच्छा मोमेंटम करे। तो किस्मत अच्छी हुई तो मे भी हम निकल जाएंगे यहाँ से, अदरवाइज बचने के चांसेस यहाँ पे कम हो जाएंगे अगर मार्केट ने यहीं से कोई स्ट्रॉन्ग कैंडल नहीं बनाया। ग्रीन कैंडल हमें स्ट्रॉन्ग ही चाहिए, स्ट्रॉन्ग के बगैर मार्केट में बात नहीं बनेगी।
तो लालच आया, प्राइस अच्छा मिल गया, और प्राइस अच्छे से क्या होता है, नुकसान भी हो सकता है। तो ये आपको सोचना चाहिए कि आप कहाँ पे ट्रेड बनाने वाले हो, कहाँ पे आपको अच्छा लग रहा है, क्योंकि ये जो जोन है हम शुरुआत में ही काम कर सकते थे बाइंग साइड में, लेकिन उनतालीस तीन सौ के ऊपर ऊपर रहता। क्योंकि सबसे पहले हमें देखना था कि अगर ये बायर में स्ट्रेंथ हुआ तो मार्केट को ये कंटिन्यू ऊपर ले जा सकता है। थोड़ा बहुत तो सेलिंग देखिए आ जाता है, लेकिन ऊपर ले जा सकता है। लेकिन ये इस बायर के अंदर कोई स्ट्रेंथ मुझे नजर नहीं आ रहा था, तो ये अगले चार्ट को देख के मैं काम कर रहा हूँ। इस चार्ट के अकॉर्डिंग मेरा यहाँ पे कोई भी बाय का ट्रेड यहाँ पे नहीं बना है। इस चार्ट को देखते हुए मैंने यहाँ पे बाय बनाया है और nifty वगैरह के सपोर्ट को देख के मैंने यहाँ पे काम करने की कोशिश की है और थोड़ा जो साइकोलॉजी पॉइंट होता है उसके अकॉर्डिंग मैंने यूज किया है। अभी भी गलत होने की प्रोबेबिलिटी ऐसा नहीं कि गलत नहीं हो सकते, लेकिन हम प्रॉफिट एंड लॉस को डिसाइड कर लेते हैं कितना लेने वाले हैं। देखिए जिस प्रकार के प्रीमियम 90 से 1 लाख के आसपास अपना प्रॉफिट एंड लॉस रहने वाला है। अभी अपना थोड़ा बहुत प्रॉफिट चलना शुरू हुआ है, लेकिन इस प्रॉफिट के ऊपर विश्वास तभी होगा अगर मार्केट उनतालीस तीन सौ पचास के ऊपर ट्रेड करना शुरू करेगा, क्योंकि अभी तक मार्केट ने देखिए कोई भी अपना हाई क्रॉस नहीं किया। ये हाई बनाया था, ये क्रॉस नहीं किया, ये हाई बनाया था, ये क्रॉस नहीं किया। अब जैसे ये हाई क्रॉस करेगा ना तब थोड़ा सा चिंता मुक्त हो जाएंगे। और अगर सेलिंग आता है तो देखिए चार्ट तो कहीं ना कहीं सेलिंग का बन जाएगा, फिर फिर हमें काफ़ी बड़ी दिक्कत होने वाली है। अब यहाँ पे देखिए अपना थोड़ा बहुत प्रॉफिट तो चल रहा है मार्केट के अंदर, लेकिन अब ये जो रिजेक्शन अगर यहाँ से खा गया ना मार्केट, तो यहाँ पे वेट नहीं करेगा, मार्केट में काफ़ी तेज़ी से सेलिंग यहाँ से आ सकता है। तो ये आपको ध्यान रखना चाहिए। अगर आपने यहाँ पे ट्रेड नहीं बनाया है तो बाय साइड और सेलिंग साइड दोनों के लिए खतरा हो सकता है। सेलिंग में ट्रेड यहाँ से किया जा सकता है, बाइंग में तो डेफिनेटली नहीं किया जा सकता जब तक ये यहाँ से स्ट्रॉन्ग कैंडल ना बनाए, क्योंकि यहाँ पे मार्केट में एसएल वगैरह काफ़ी ज़्यादा क्रिएट हो चुके हैं, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पे स्ट्रॉन्गली एक डब्लू पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। तो ऐसे में अगर किसी ट्रेडर ने सोच लिया होगा कि मैं जल्दी बाय कर लेता हूँ, तो मार्केट उनको तंग करता हुआ काफ़ी ज़्यादा नीचे निकल सकता है। और जो एक रैंडम ट्रेडर आते हैं उनमें डर भी ज़्यादा लगता है, और जब डर ज़्यादा लगता है तो कैंडल भी फास्ट बनता है। तो ये आपको ध्यान रखना चाहिए मार्केट के अंदर। तो वेट करेंगे, देखते हैं, अभी तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन हाँ प्रॉब्लम जहाँ पे होती है मैं आपको बताना चाहता हूँ। वेट करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे अपनी पोजीशन में थर्टी एट थाउजेंड के अराउंड लॉस नज़र आना शुरू हो चुका है। nifty भी अपने सपोर्ट को ब्रेक करने वाला है और bank nifty के अंदर तो काफ़ी तेज़ी से सेलिंग आ रहा है, तो बचने के चांसेस काफ़ी कम हो चुके हैं और कम क्या बच ही नहीं सकते अब तो मार्केट के अंदर। तो बड़े रेयर चांस है कि अब मार्केट के अंदर प्रॉफिट बनाए। देखिए लॉस ज़्यादा नज़र नहीं आ रहा, लेकिन सिचुएशन ऐसी है कि जहाँ से प्रॉफिट बनाया नहीं जा सकता। तो क्लियर है कि अब हमारा लॉस ही होने वाला है, कोई कोई कैंडल निकल ही जाए बेवजह का तो मैं कह नहीं सकता, अदरवाइज मार्केट में यहाँ से तो सेलिंग ही नज़र आ रहा है। तो जस्ट यहाँ पे हम वेट करते हैं, देखते हैं मार्केट के अंदर क्या होता है। अभी तो हमें अच्छा खासा लॉस चलना शुरू हो चुका है। तो यहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट वगैरह तो लिया है, लेकिन लॉस हमारा अच्छा खासा चल रहा है। और जब हम गलत डायरेक्शन में बैठे होते हैं तो सपोर्ट वगैरह तो ब्रेक हो ही जाएंगे, तो मार्केट में ये सपोर्ट तो नहीं बचने वाला, तो हमें लॉस लेके निकलना ही पड़ेगा, दूसरा रास्ता नज़र नहीं आ रहा। और ये तो अब सामने से नज़र आ रहा है कि मार्केट में ब्रेकडाउन होने वाला है। तो देख लेता हूँ, एक दो मिनट का देख लेता हूँ। तो चलिए यहाँ पे हम अपनी पोजीशन को काट लेते हैं। अपना यहाँ पे ऑलमोस्ट जो लॉस हमें लेना चाहिए था, जो लिमिट होता है वो हम रीच कर चुके हैं। तो अब मार्केट के अंदर ज़्यादा वेट करने की आवश्यकता नहीं है। थोड़ा सा हम रिस्क ले सकते थे, मार्केट में सपोर्ट वगैरह ले रहा था, अगर कंटिन्यू निकलता तो हमें कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन अब मार्केट में ऐसा कुछ हमें करता हुआ नज़र नहीं आ रहा, तो इसलिए हमें वेट करना ठीक भी नहीं लग रहा और लॉस का लिमिट भी हमारा हो चुका है। तो मार्केट के अंदर हम गलत क्यों हो गए, क्योंकि देखिए अपना प्लान था कि मार्केट थोड़ा होल्ड करेगा, थोड़ा ऊपर जाएगा तो हम मार्केट के अंदर बाय करेंगे, लेकिन जैसे ही मार्केट गिरा तो हमें समझ जाना चाहिए था कि मार्केट के अंदर सेलिंग आ सकता है। लेकिन फिर क्या हुआ कि मार्केट के अंदर मैं वेट कर रहा था कि अगर कोई हाई वगैरह क्रॉस करेगा तब हम मार्केट के अंदर बाय करेंगे, लेकिन तब भी नहीं किया। लेकिन लालच कहाँ पे आया, जब मार्केट में छोटा सा ही रिजेक्शन आ रहा था तब मुझे लगा कि थोड़ा बहुत प्राइस अच्छा मिल रहा है और nifty में सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा था। मुझे लगा कि मार्केट एग्जैक्ट सपोर्ट तो यहाँ पे नहीं लिया, लेकिन दोबारा से नीचे आकर थोड़ा बहुत तंग करके ऊपर जा सकता है। तो ऐसा लालच करके मैंने जल्दबाजी कर लिया, अदरवाइज सामने से नजर आ रहा था कि मार्केट के अंदर हम अपना बचाव कर सकते थे, कम से कम ट्रेड नहीं बनाते। गलत ट्रेड बनाने से आपको बचना चाहिए, लेकिन काफ़ी बार क्या होता है कि लालच के कारण वो हो जाता है। ऑलरेडी थोड़ा सा हम अज्यूम करे थे कि मार्केट ऊपर जा सकता है, तो ऐसी सिचुएशन के कारण हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट मार्केट ने कर दिया। अभी मैं थोड़ा सा वेट करता कि सपोर्ट वगैरह ले लेगा ले लेगा, लेकिन ये मार्केट बार बार नीचे जा रहा था और लॉस बार बार अच्छा खासा नजर आ रहा था। तो ऐसे में नज़र आता कि सपोर्ट वगैरह ले रहा है, लेकिन हम ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा गलत हो चुके हैं। अब अगर हम प्रॉफिट बनाएंगे तो कितना वेट करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ अरेंजमेंट करना पड़ेगा, कुछ क्वांटिटी ऐड करना पड़ेगा, तब जाकर कुछ अपसाइड का मूवमेंट है, तब हम कुछ कवर अप कर पाएंगे। अदरवाइज देखिए यहाँ से क्या होगा, पहले लॉस कवर होगा फिर प्रॉफिट नजर आएगा, तो मार्केट को काफ़ी ऊपर जाकर हमें टारगेट देना पड़ेगा। तो ऐसा मार्केट करना जरूरी नहीं होता, तो हम मार्केट के अंदर लॉस लेके निकल गए। हाँ, अगर सही होते थोड़ा बहुत नीचे आता तंग करता हमें कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन अब मार्केट में हम ज़्यादा ही तंग हो चुके हैं, तो ऐसे में हम मार्केट के अंदर निकलना ही ठीक लग रहा है। यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, अगर सपोर्ट वगैरह ब्रेकडाउन हो जाए तो आप सेलिंग की तरफ हो जाए, अगर सपोर्ट वगैरह लेके ऊपर आपको मिल रहा है तो चांस तो अब देखिए मार्केट ने ओवरऑल सेलिंग के बना दिए, भले ये सपोर्ट ले ले लेकिन डायरेक्शन एक बार में डिसाइड हो जाता है। अगर आपने <clears throat> पोजीशन बनाया वो गलत जा रहा है तो मान लेते हैं कि हम गलत सोच रहे हैं मार्केट के बारे में, तो कहीं ना कहीं मार्केट सेलिंग के लिए बना हुआ, बाइंग के लिए तभी बनता अगर मार्केट यहाँ पे होल्ड करता है, उनतालीस तीन सौ के ऊपर ऊपर ट्रेड करता है, या ये जो फास्ट सेलिंग में नजर आ रहा है वो नहीं आता, तब तक हम मार्केट में भी एक बाय का ट्रेड आइडेंटिफाई करके कहीं पर भी काम कर सकते थे। लेकिन अब मार्केट में काफ़ी अच्छा रिजेक्शन आ गया। हाँ, स्ट्रॉन्ग कैंडल जहाँ पे बन रहा है उसके अपोजिट तो कम से कम ट्रेड मत बनाओ, अदरवाइज मार्केट में आप सेलिंग के लिए काम कर सकते हो। ऐसा ही अपना nifty के अंदर आपको काम करना है। तो पोजीशन कब बनाया था, नौ बजकर थर्टी फोर मिनट के राउंड पोजीशन बनाया था, दस बजकर दस मिनट के राउंड हमने इस पोजीशन को मार्केट में काट दिया। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।